ओम स्री गनेश शाय नमा दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक जुलाई सनिवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन तुला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज विद्ध्यार्तियों को इंटर्व्यू वेक केरियर सम्मंदित परिक्षाओं में सपलता मिलने की पूरी संभावना है इसलिए अपनी पढ़ाई के परती एकाग रिचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे साथी साथ दोस्तो किसी धार्मिक प्रवर्ति के विक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कारों के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से जादा आपको प्राप्त होंगे धार में कारो के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहौल रहेगा आपकी महनत वे परिश्रम से कोई महत्पपून कर रहे आज संपन होगा आपकी यो हुई प्रितिष्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में व्रद्दी होगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तों आज आपको नहीं नहीं सफ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आला स्वे मनोरंजन में समय व्यतीत करने की वज़े से बंते कामों में रुकावट आ सकती है अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है और इसकी वज़े से आपके पुर्वक सुल जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपज़ सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परन्तु ध्यान रहे कि किसी भी कार्रे को करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहल अती आवश्यक करें क्योंकि कुछ गलत होने की भी संभावना लग रही है साथी साथ आज अधिकतर समय घर से बाहर व्यतीत करना पड़ सकता है परन्तु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवश्यक है कोई भी अनुचित कार रह और आपका क्रोध पूर्ण वैवार आपकी योजनाओं को डग मगा सकता है शावदान रहें दोस्तों दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथी आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों में आज काफी मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल हैं परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा मनाएगा तथा आप से स शाती की आप सलाह वश्च चलें आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कार्रे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्रे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गलती होने की भी आज संभाव ना है दोस्तो देनिक आय में व्रत्ति अपना टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती है आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभाव ना है कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूजबूज से काम ले लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सद्यूप्यो की वियाव सकता है अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सकता है वेवसाय के विचार संभन्दित रूप रेखा पर किसी भी कार्य को आज इस्तगित करें आर्थिक सादनों में आज व्रद्धी होगी परंतु किसी भी प्रकार के बड़ी मुसीबत से बचा सकती है नोकरी पेशा व्यक्तियों से बौस्वे अधिकारी बर्ग आज प्रसन रहेंगे प्रमोशन मिलने के भी आज योग बन रहे हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज गिरने से या वाहन आदी स चोट लगनी की संभावना बन सकती है इसलिए आज आज आप अत्यादिक सावधानी बरते हैं वैसे आज आज आपका स्वास्त बहुत ही अच्छा रहेगा साथ शाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात करें लेते हैं आज आपके लिए विशेश पै क्या है दोस्तो आज आप इश्वनाना आदिस निर्वत रहुने के बाद अपनी लंबाई के बराबर काले रंग का धागा नाप ले या दोस्तो फिर आप एक पत्ता बरगद का तोड़े या दोस्तो उसे आप पत्ते पर आप लपेड़ दें या दोस्तो इसके बाद आप इस पत्ते को भगवान शनीदेव का इसमन अन करते हुए बहते हुँ जल में प्राहित कर दें और साथ इसाथ अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तो ऐसा करने से आपके जीवन की सभी प्रकार की बाद हैं दू कि ने लगेगा या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेश लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शनीदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्ष में जैस शनीदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक टरन ना भूलें धन्यवाद